हिंदू धर्म के सर्वोच गुरू और जोतिश और द्वार का शार्दा पीट के शंकराचार्य स्वामी स्वरुपानन सरस्वती जी का आज 99 वर्ष की आयू में महाप्रयान हो गया स्वामी स्वरुपानन दंडी सन्यासी बनाय गए थे और 1981 में उन्हें द्वार का शार्दा पीट का शंकराचार्य बनाया गया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पंद्रह और 16 सितंबर को शंगाई सहयोग संगठन S.C.O. के शिकर सम्मेलन में शामिल होने के लिए उजबेकिस्तान की यात्रा करेंगे सम्मेलन के दौरान नेताओं के पिछले दो दशकों में समुह की गतिविद्यों की समीक्षा करने और बहपक्षिय सहयोग की संभावनाओं पर चर्चा करने की उम्मीद है प्रधान मंत्री के शिखर सम्मेलन से इत्र कुछ द्विपक्षिय बैठके करने की भी सम्भावना है इस सम्मिलन में नरेंद्रमोदी के अलावा रूस के राष्ट्रपती व्लादिमीर पुतिन, चीन के राष्ट्रपती शी जिन पिंग, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शाहबाज शरीफ के आलावा दूसरे सदस्य देशों के प्रमुक भी हिस्सा लेंगे वितम अंत्राले देश में बीमा की पहुंच बढ़ाने के लिए बीमा कानुनों में बदलाव पर विचार कर रहा है इनमें न्यूंतम पूंजी की जरूरत को कम करने का प्रस्ताव भी शामिल है न्यूंतम पूंजी की जरूरत को कम करने पर बैंकिंग शेत्र की तरह विभिन प्रकार की कमपनिया भीमा कारोबार में उतर सकेंगी विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने चेतावनी दी है कि लंबे समय तक सूखा पढ़ने और धर्ती के लगातार गर्म होने की वजह से जंगलों में आग लगने की घटनाओं में तेजी आई है इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है इस बदलाव से हवा की गुनवत्ता बेहत खराब हो गई है इसका सीधा असर इंसान और जानवरों की शरीर पर दिखाई दे रहा है इसके अलावा धर्ती का पारिस्थितिक तंत्र भी बिगड़ रहा है अधिक गर्म हवाओं के बहने की और इनकी समय सीमा के बढ़ने की भी आशन का जताई गई है ये पहले से अधिक इलाकों को प्रभावित करेगी हवा की गुनवत्ता और अधिक खराब होगी जो इनसान की गलतियों की सजा के रूप में दिखाई दे रहा है चेतावनी स्वरूप कहा गया है कि अधिसदी के आन तक धर्ती का तापमान तीन डिग्री सेल्सियस बढ़ता है ग्राउंड लेवल ओजोन के स्तर में व्रिधी हो सकती है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि पुलिस की हूटर का ही इतना खौफ होना चाहिए कि जिसे सुन अपराधी काम चाहें रात में पुलिस की बहतर से बहतर पेट्रोलिंग होनी चाहिए अपराधी को किसी भी हालत में बक्षा नहीं जाना चाहिए हमने पहले दिन से ही यूपी में अपराधियों के समूल नाश का संकल्प लिया था और उसे पूरा भी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश अधिनस्त सेवा चैन आयोग जल्द ही लेकपालों के की भरती के 40,500 पदू पर भरती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर सकता है